Hello everyone, welcome back to my channel, this is Mayank Singh. तो एक और लाइव स्कैल्पिंग सीरीज़ में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको स्कैल्पिंग करके दिखाऊंगा बैंक निफ्टी ऑप्शन में। काफ़ी अच्छा और लर्निंग मिलेगा आपको, देखोगे किस तरह से आप ऑप्शन सेलिंग कर सकते हो। और इस वीडियो में मैं आपको एक और चीज़ बताया हूँ कि आपके पास अगर कम पैसा है तो आप ऑप्शन सेलिंग कैसे कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे लोगों का डाउट रहता है, उनके पास एक दो, दो लाख रुपए रहता है, वो सोचते हैं कि ऑप्शन सेलिंग करने के लिए, बट वो उनको समझ में नहीं आता है किस तरह से कर सकते हो। लेकिन मेरा सजेशन रहेगा, अगर आपके पास एक दो लाख है तो आपको ऑप्शन सेलिंग करना चाहिए। सिक्सटी क्वांटिटी बैंक निफ्टी में इनफ होता है तीन चार हज़ार रुपये डेली बनाने का, ठीक है। और उससे क्या होगा कि रिस्क रिवॉर्ड भी आपका सही रहेगा। तो इस वीडियो में आपको वो भी चीज़ सीखने के लिए मिलेगा कि किस तरह से आप लो कैपिटल से ऑप्शन सेलिंग कर सकते हो। ओके, और ये वीडियो में काफ़ी लर्निंग है, तो एंड तक देखना, स्किप करके मत देखो, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हो वीडियो को जो भी ट्रेडिंग सीखना चाहता है। और आप तो वीडियो को लाइक करते ही हो, तो वीडियो को लाइक कर देना। और चलो वीडियो शुरू करते हैं।
ओके, तो टाइम हो रहा है अभी 9:51 और अभी मार्केट ये 9:15 में यहीं पे साइडवेज ओपन हुआ था और ये भी इंडिसीजन कैंडल, फिर दूसरा कैंडल भी इंडिसीजन कैंडल बनाया। यहाँ पे इस जोन पे ऊपर छियालीस हज़ार छः सौ पचपन पे एक हैवी सेलर का जोन है और नीचे छियालीस हज़ार पाँच सौ पचास पे हैवी बायर का जोन है। एक रेंज में अभी फंसा हुआ है मार्केट। मैं, मैं लेफ्ट साइड में कॉल को ऐड करके रखा हूँ, राइट साइड में पुट को ऐड करके रखा हूँ। बहुत सारे लोगों का डाउट रहता है कि उनके पास कम पैसा है तो किस तरह से ऑप्शन सेलिंग कर सकता है। मैं आपको सजेस्ट करता हूँ, अगर आपके पास एक से डेढ़ लाख रुपया है तो आप ऑप्शन सेलिंग कर सकते हो और वो भी अच्छा खासा क्वांटिटी से। मैं दिखाता हूँ, सपोज कि ये छियालीस हज़ार छः सौ पे चल रहा है ना, तो आप दूर का कॉल, अगर आपको कॉल शॉर्ट करना है, अगर आप जनरली ये कॉल शॉर्ट करते हो ना तो आपको कितना पैसा चाहिए होगा। देखो एक लॉट अगर सेल करते हो तो इसमें नाइन्टी फोर थाउजेंड आपके पास पैसा होना चाहिए, तभी आप इसको शॉर्ट कर सकते हो। लेकिन इतना आप एक पंद्रह क्वांटिटी में बाय सेल करोगे तो उतना ज़्यादा पैसा नहीं मिलेगा। तो इस वजह से मैं आपको बताता हूँ, जैसे आपको कॉल शॉर्ट करना है तो अभी चौरानवे पंचानवे हज़ार लग रहा है, लेकिन अगर आप दूर का कॉल बाय कर लेते हो, जैसे दूर का कॉल किस तरह से आपको बाय करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करो, ऑप्शन चेन पे जाओ और आपको यहाँ पे दिखेगा कोई भी एकदम लो डेल्टा वाला, ठीक है। जैसे डेल्टा पे क्लिक किया मैंने और यहाँ पे डेल्टा को ओपन कर लेते हैं और दिखाता हूँ मैं। ओके, तो लो डेल्टा का कोई भी कॉल ऑप्शन खरीद लो। जैसे कि आप देखो यहाँ पे डेल्टा कम वाला दिखना चाहिए। ओके, यहाँ पे पॉइंट जीरो फोर इसका प्रीमियम कितना है, तेरह रुपया है। ओके, जीरो फोर है। तो आप अगर ऐसे प्रीमियम को बाय करते हो, डेल्टा जीरो पॉइंट जीरो फोर का क्या मतलब होता है, अगर आपका bank Nifty hundred point move करेगा ना, तब इस स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम मात्र चार पॉइंट से मूव करेगा, ठीक है। तो इसमें एक हेज करने के लिए, मार्जिन बेनिफिट के लिए इसको आप बाय कर सकते हो। तो इसको आप अगर ऐड करते हो, चलो इसको मैं ऐड करते, कर देता हूँ। ये कौन सा प्रीमियम है, सैंतालीस हज़ार आठ सौ का, ठीक है। सैंतालीस हज़ार आठ सौ यहाँ पे ऐड करते हैं, सैंतालीस हज़ार आठ सौ का कॉल अगर बाय करना है, बारह रुपये प्रीमियम चल रहा है। सिक्सटी क्वांटिटी में आपको चार लॉट में दिखाता हूँ, ठीक है। सिक्सटी लॉट मतलब सिक्सटी क्वांटिटी में ऐड किया इसको हमने, इसमें सात सौ चालीस रुपया मार्जिन लगा। ओके, अभी आपको इन द मनी मतलब एट द मनी का शॉर्ट करना है, तो छियालीस हज़ार छः सौ का कॉल शॉर्ट करते हैं, ठीक है। छियालीस हज़ार छः सौ का कॉल, इसको शॉर्ट पे क्लिक करना है और सिक्सटी क्वांटिटी सेम जितना जितना हमने बाय किया दूर का उतना ही क्वांटिटी यहाँ पे बाय करते हैं। अरे सॉरी, इसको भी बाय कर लिया, इसको सेल सेल करना है। ओके, चलो अभी आपको दिखेगा एक लाख तीस हज़ार है आपके पास, तब आप सिक्सटी क्वांटिटी में बाय सेल कर सकते हो।
तो ये काफ़ी अच्छा क्वांटिटी होता है guys, 60 quantity bank Nifty option के लिए बेस्ट होता है। अगर आप इतने में ट्रेड करते हो आप बहुत अच्छा डेली का तीन चार हज़ार रुपया बना सकते हो ईजिली, ठीक है, ऑप्शन सेलिंग करके। तो ऑप्शन सेलिंग ईजी होता है, तो आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ऑप्शन सेलिंग की तरफ जाओ अगर आपके पास डेढ़ लाख है। अगर आपके पास कम पैसा है जैसे बीस पच्चीस तीस हज़ार है, तब मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप ऑप्शन बाइंग करके स्कैल्पिंग करना, होल्ड मत करना कोई भी ट्रेड को, नहीं तो आपका बड़ा बड़ा नुकसान होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे सेटअप तो बन रहा है गाइस, ऊपर से ट्रेंड लाइन आ रहा है, यहाँ से रिजेक्शन, लेकिन फिर से यहाँ से बाइंग आ जाएगा। इस रीज़न की वजह से मैं यहाँ पे नीचे का डायरेक्शन का ट्रेड नहीं कर रहा हूँ। एक और चीज़, इतना दूर का जो ऑप्शन आपको बाय करने के लिए दे रहा है ये बस धन में अवेलेबल है। ज़ेरोधा में अगर आप करना चाहोगे, दूर का ऑप्शन बाय करोगे तो वो बाय करने नहीं देगा, ठीक है, उसमें आप इतना सस्ता प्रीमियम नहीं बाय कर पाओगे। धन में लेकिन एलिजिबल है, धन में आप कितना भी दूर का ऑप्शन बाय कर सकते हो, कोई लिमिट नहीं है। तो इसमें अगर ट्रेड करना है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ओके, आप अकाउंट ओपन करके ट्रेड कर सकते हो। इसमें एक पुल बैक आने दो, मैं यहाँ पे कॉल शॉर्ट करूंगा क्योंकि ऊपर के लेवल से सेलिंग आ रहा है। मॉर्निंग से दो कैंडल इंडिसीजन है, एक भी इंडिसीजन यहाँ पे सेलिंग स्टार्ट हुआ तो बड़ा सा सेलिंग यहाँ पे दिख जाएगा। लोअर लेवल से भी एक ट्रेंड लाइन आ रहा है, दैट्स वाई थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला एरिया है ये पूरा। अगर दूर का कॉल सेल करते हैं, नीचे का पुट सेल करते हैं, तब ये भी प्रॉफिटेबल ट्रेड रहेगा, क्योंकि मार्केट जब तक अगर एक घंटे तक भी इस रेंज में रह गया तो पूरा प्रॉफिट आपका एटलीस्ट थर्टी परसेंट तो प्रीमियम डिके हो जाएगा कॉल और पुट दोनों का। देखते हैं, एक, एक पुल बैक आने दो यहाँ पे, तब मैं इसको कॉल को शॉर्ट करूंगा। ए, पुट का भी प्रीमियम ऊपर भाग रहा है यहाँ पे, एक पुल बैक आने दो इस जगह पे तीन सौ बीस के आसपास आएगा तब इसको शॉर्ट करूंगा मैं। <laughs> ये काफ़ी नीचे आ चुका है, मुझे इस जगह पे कहीं ऊपर पे शॉर्ट करना है इसको, नहीं तो अगर अभी आप शॉर्ट करते हो ना तो आपका नुकसान हो जाएगा। पुल बैक आ जाएगा, रिवर्स भी हो सकता है क्योंकि ये पूरा ही ये जोन जो दिख रहा है ना आपको, ये पूरा ही एक बायर का जोन है। तो अगर यहाँ से रिवर्स होता है तो आपका इधर एसएल चला जाएगा। इस वजह से मैं वेट कर रहा हूँ, ऊपर एक अच्छा सा सेटअप पे मिलने दो ट्रेड, तो मैं आपको लेके दिखाऊंगा ट्रेड, काफ़ी अच्छा लगेगा, मजा आएगा देखने में, ठीक है। जो भी लॉस प्रॉफिट होता है सब कुछ मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कि किस तरह से स्टॉप लॉस एक्सेप्ट करना चाहिए। फाइनली यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल क्लोज किया है सेलिंग का, तो यहाँ से मार्केट में सेलिंग भी तो आ सकता है। अगर पुट का प्रीमियम देखोगे, पुट का प्रीमियम भी काफ़ी तेजी से ऊपर गया है और कॉल का भी काफ़ी तेजी से नीचे आया है, तो ऑप्शन भी अच्छा मूव कर रहा है, बट नीचे ये ट्रेंड लाइन का यहाँ पे सपोर्ट भी बना सकता है, ध्यान रखना। तो इस बेसिस पे थोड़ा सा यहाँ पे मैं वेट कर रहा हूँ, बस ये कहीं सपोर्ट बनाया तो फिर से इस रेंज में आ जाएगा। इनफैक्ट अगर कोई, कोई भी यहाँ पे रिवर्सल ट्रेड करना चाहता है तो वो भी यहाँ पे प्लान किया जा सकता है, क्योंकि ये सपोर्ट जोन पे अगर सपोर्ट ब्रेक कर दिया तो एग्जिट कर लेना लॉस में, अगर यहाँ से बाइंग में चला गया तो आप यहाँ पे प्रॉफिट अच्छा खासा, ये कॉल यहाँ पे इसका प्रीमियम भी काफ़ी तेज़ी से ऊपर जाएगा और इसका पुट का भी प्रीमियम तेज़ी से गिरेगा। ओके, तो दोनों ऑप्शन यहाँ पे कर सकते हैं। ये तो ऑलरेडी काफ़ी नीचे गिर चुका है, ऊपर से तीन सौ अस्सी से तीन सौ पचास पे आ चुका है। देखते हैं वेट करके, ऐसे नहीं इतना स्ट्रॉन्ग सेलिंग कैंडल क्लोज किया तो कुछ तो रीज़न होगा, आप डायरेक्ट बाय सेल तो नहीं कर सकते। लेकिन इस जगह पे सपोर्ट ले रहा है, अगर ब्रेक करना रहता तो ये कर दिया होता ब्रेक। मैं यहाँ पे छोटा सा रिस्क ले रहा हूँ कैंडल हाई का, ठीक है। अगर यहाँ से रिस्क इसको ब्रेक करेगा तो मैं एग्जिट कर लूँगा, अदरवाइज यहाँ पे एक अच्छा सा ट्रेड मुझे दिख रहा है, रिस्क रिवॉर्ड मुझे सही दिख रहा है। नाइन हंड्रेड क्वांटिटी मैं यहाँ पे शॉर्ट करता हूँ, मैंने यहाँ पे शॉर्ट किया है नाइन हंड्रेड क्वांटिटी, इसमें पहले से एक ट्रेड किया हुआ था, दैट्स वाई आपको ये एवरेज सेलिंग यहाँ पे दिख रहा होगा। ओके, स्टॉप लॉस क्या रहेगा मेरा, मैंने इस जगह पे सेल किया है शॉर्ट पोजीशन, पहले दिखाता हूँ ऑर्डर बुक। ऑर्डर बुक मेरा सेलिंग किया हुआ है थ्री फिफ्टी फोर पे। ओके, थ्री फिफ्टी फोर ये रहा, यहाँ पे थ्री फिफ्टी फोर पे सेलिंग है, ट्वेंटी सिक्स पॉइंट का टॉप है यहाँ पे। देखते हैं अगर ऊपर निकला तो फिर एग्जिट करना पड़ेगा, फिफ्टी पॉइंट इसमें कैप्चर किया जाएगा। चलो इसमें सबसे पहले स्टॉप लॉस डालना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है सिस्टम पे, नहीं डालोगे स्टॉप लॉस आपका नुकसान हो जाएगा फिर बाद में रिग्रेट करोगे। चलो मैंने यहाँ पे स्टॉप लॉस भी डाल दिया सिस्टम पे। एक बार नीचे आने तो यहाँ से अगर फॉल करता है तो वेल एंड गुड। अगर जैसे देखो मैंने यहाँ पे किस वजह से रिवर्सल ट्रेड किया है, क्योंकि ये लोअर मार्केट का बिहेवियर क्या है, साइडवेज है। फिर से ये एक तो हॉरिजॉन्टल लेवल का भी सपोर्ट एरिया है, आप देखो यहाँ पे, ठीक है, और ये ट्रेंड लाइन भी आ रहा है। अगर ट्रेंड लाइन पे भी सपोर्ट कैंडल एक भी ग्रीन कैंडल बना दिया, ईजिली यहाँ पे पचास पॉइंट फॉल कर जाएगा। दैट्स वाई मैंने यहाँ पे रिस्क लिया एक छोटा सा। देखते हैं किस तरह से ये वर्कआउट करता है। एक बार थोड़ा सा और नीचे आने दो तो इनफैक्ट ये स्टॉप लॉस इतना बड़ा रखने का कोई रीज़न है ही नहीं। यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको और कम कर दिया, एकदम माइनर सा स्टॉप लॉस रहेगा, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ चौदह पंद्रह पॉइंट का, और उसके अगेंस्ट में यहाँ पे फिफ्टी पॉइंट का टारगेट रहेगा। ओके, फिफ्टी पॉइंट का यहाँ पे टारगेट लगा हुआ है। लेट्स सी यहाँ पे फॉल करता है या फिर छोटा सा ऐसा लेके जाता है। एक बार प्रॉफिट में आने दो, मैं टारगेट लगा दूंगा नीचे। सपोर्ट तो ले रहा है, मैंने इस सपोर्ट के बेसिस पे यहाँ पे पुट को शॉर्ट किया है। अगर मैं पोजीशन बुक दिखाऊं तो यहाँ पे मेरा अभी टेन थाउजेंड का आपको लॉस दिख रहा होगा, क्योंकि मैंने एक ट्रेड लिया था यहाँ पे, इसी में थोड़ा सा ऐसा गया था। ओके, छोटा सा, उसको रिकॉर्ड नहीं कर पाया था, बट अभी इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ, देखते हैं। अगर इसको ब्रेक करना रहता ना इस जोन को तो ब्रेक कर दिया होता, ब्रेक नहीं करना है, दैट्स वाई यहाँ पे पॉज कर रहा है। अगर ये पॉज किया तो इजीली ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा तो ये जितना तेजी से बाइंग आया है प्रीमियम में उतना ही तेजी से ये सारे लोग ना पैनिक में एग्जिट भी करते हैं। दैट्स वाई यहाँ पे देखते हैं, अभी तो फॉल आ रहा है, इसमें अच्छा खासा लॉस था, अभी पूरा ग्रीन में आ चुके हैं और इसमें अभी टोटल फाइव सिक्स थाउजेंड का इसमें अभी लॉस हो रहा है। अभी प्रॉफिट फिफ्टी पॉइंट का रहेगा, मैं प्रॉफिट भी लगा देता हूँ इधर नीचे तीन सौ पाँच पे, यहाँ पे प्रॉफिट टारगेट भी लग चुका है। लेट्स सी, एक बार ईएमए को अगर नीचे क्रॉस करके क्लोज कर दिया तब फिर ये ट्रेड चलने का प्रोबेबिलिटी नाइन्टी परसेंट हो जाएगा, ठीक है। अगर ये प्रीमियम नीचे आके क्लोज कर देता है तो रिवर्सल ट्रेड में प्रॉफिट अच्छा मिलता है, लेकिन वही होता है रिस्की होता है। जैसे ये मैंने जो रिवर्सल ट्रेड लिया है, मार्केट गिर रहा है लेकिन मैंने यहाँ पे बाई करने का ट्रेड लिया है, मतलब बुलिश ट्रेड लिया है। बस एक बार ओके अच्छा फॉल आ रहा है, ऑलमोस्ट ग्रीन में आ चुके हैं। यहाँ पे सपोर्ट ले लिया मैंने, बिल्कुल बॉटम पे बाई करने का ट्राई किया था। बस एक बार ईएमए को नीचे क्रॉस करके क्लोज करने दो, तब ये ट्रेड में पूरा फुल कॉन्फिडेंस आ जाएगा। और अभी आप देखोगे तो ओवरऑल यहाँ पे ग्रीन में आ चुके हैं। पहले यहाँ पे ग्यारह बारह हज़ार का नुकसान था, अभी सेवन एट थाउजेंड का यहाँ पे प्रॉफिट में आ चुके हैं। अच्छा ट्रेड है, इसको अब लॉस में कन्वर्ट करने का कोई मतलब नहीं है। मैं इसको कॉस्ट पे ला देता हूँ एंट्री प्राइस पे। अगर ये रिवर्स होता है यहाँ से तो एटलीस्ट नुकसान नहीं होना चाहिए, ठीक है। अभी इस ट्रेड को मैंने ट्रेल कर दिया और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो रहा है ट्वेल्व थर्टीन थाउजेंड का। इसमें नुकसान था, ठीक है, लॉस था और उसको रिकवर करके अभी तेरह चौदह हज़ार का प्रॉफिट में आ चुका है, पंद्रह हज़ार, अठारह हज़ार, ओके, अठारह हज़ार का लो लगाया है यहाँ पे। नीचे अपना टारगेट रहेगा। रिस्क रिवॉर्ड हमेशा फॉलो किया करो, मैं आपको तभी सजेस्ट करता हूँ कि आपको हमेशा रिस्क रिवॉर्ड पे गेम करना चाहिए। चलो मैं और भी ट्रेल कर देता हूँ स्टॉप लॉस को, ठीक है, क्योंकि अगर यहाँ से जिगजैग किया तो फालतू का आपका एसएल चला जाएगा, इस वजह से मैं यहाँ पे ट्रेल कर दिया। रुक जाओ, चलो अभी इसमें पंद्रह सत्रह हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है, ओके गुड, बीस हज़ार, पच्चीस, सत्ताईस, तीस, <laughs> ओके छत्तीस, क्या बात है, मज़ा आ गया भाई। इसको ऑर्डर एग्जिट करते हैं। आई होप आपको काफ़ी मज़ा आया होगा ये ट्रेड देखने में। और दिस इज हैकर और व्हाट, <laughs> ठीक है। अभी ओवरऑल प्रॉफिट ये हमारा दूसरा स्कैल्पिंग में thirty three thousand eight hundred fifty four का हो चुका है, ठीक है। इस ट्रेड में बारह हज़ार का नुकसान था, उसको रिकवर करके पैंतीस हज़ार का प्रॉफिट में आ चुके हैं। रिस्क रिवॉर्ड ऐसे ही काम करता है गाइस, ठीक है। और ये दोनों मैं बस एक मार्जिन बेनिफिट के लिए बहुत ही, आप देख सकते हो सैंतालीस हज़ार सात सौ का कॉल मैंने बाय किया था, बहुत ही दूर का ऑप्शन को मतलब बाय करके बस एक देख रहा था मार्जिन बेनिफिट के लिए, इस वजह से ये दोनों ट्रेड आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। अदरवाइज कोई भी ट्रेड किया हुआ नहीं है। आपको ऑर्डर बुक में भी इतना सारा जो ट्रेड दिख रहा है सब मैं एक्सपेरिमेंट कर रहा था, दैट्स वाई देख सकते हो बहुत ही दूर का मैंने कॉल और पुट बाय किया, दैट्स वाई आपको ये इतना सारा ऑर्डर दिख रहा होगा। लेकिन ट्रेड बस एक ही था, इसमें पहले बारह हज़ार का नुकसान था, उसको रिकवर करके अभी मैंने इसको थर्टी फाइव थाउजेंड के मतलब प्लस में ला दिया इसको, ठीक है। और भी ट्रेड करूंगा तो आपको अपडेट करता हूँ। स्टे ट्यून गाइस, काफ़ी मजा आ रहा होगा तो लाइक कर देना, ओके। तो नेक्स्ट ट्रेड लेता हूँ तो आपको अपडेट करता हूँ। ओके, तो अभी टाइम हो रहा है दस बज के पंद्रह मिनट और देखोगे मार्केट एकदम साइडवेज था। ओके, ये एक अच्छा मूव आया था डाउन साइड का और उसके बाद इस कैंडल में तो मैंने ट्रेड नहीं किया था, बट इस कैंडल में मैंने यहाँ पे ट्रेड किया, ठीक है, एकदम बिल्कुल बॉटम पे बाय किया था और यहाँ पे टॉप पे प्रॉफिट बुक किया था। और अभी मेरा प्लानिंग है बाइंग का, क्योंकि मार्केट बुलिश है। ये फ्यूचर का चार्ट है, राइट साइड में पुट का चार्ट है और लेफ्ट साइड में कॉल का चार्ट है। तो मार्केट अभी काफी ज्यादा बुलिश दिख रहा है मुझे, तो यहाँ पे मैं दूसरा ट्रेड प्लान कर रहा हूँ पुट शॉर्ट करने का, ठीक है। ये भी बुलिश ट्रेड रहेगा। पुट बाय करते हो इसका मतलब बेरिश ट्रेड, अगर पुट सेल कर रहे हो तो उसका मतलब है कि आप बुलिश हो मार्केट में। ओके, यहाँ पे सेलर का एरिया बना हुआ है नया और मार्केट काफी तेजी से यहाँ पे ऊपर की तरफ क्लोज किया था, तो एक यहाँ पे रिस्क लिया जा सकता है। ओके, यहाँ पे सही स्ट्राइक सही प्राइस भी मिल रहा है, मिल रहा है मुझे। चलो यहाँ पे मैं शॉर्ट करता हूँ, थोड़ा सा रिस्क, रिस्क है बस, अगर ऊपर ईएमए के ऊपर क्लोज करेगा मैं इसको एग्जिट कर दूंगा। ओके, मैंने यहाँ पे सेल कर दिया है इसी स्ट्राइक प्राइस पे, मतलब बिल्कुल मार्केट ऑर्डर पे, और स्टॉप लॉस बहुत ही छोटा रखूंगा। अगर ईएमए के ऊपर क्लोज करेगा तो मैं इसको एग्जिट कर दूंगा। स्टॉप लॉस इसको 386 पे मैंने शॉर्ट किया है, तो यहाँ पे चलो लॉन्ग शॉर्ट पहले लगा देते हैं, शॉर्ट पोजीशन इस पे किया हुआ है और ईएमए नाइन फिफ्टीन, ओके ग्यारह पॉइंट का एसएल जाएगा इसमें, कोई दिक्कत नहीं। इसमें फिफ्टी पॉइंट कैप्चर करेंगे, फिफ्टी पॉइंट यहाँ का टारगेट रहेगा। ओके चलो अभी इसमें चार पाँच हज़ार का प्रॉफिट तो चल रहा है। सबसे पहले इसमें मैं स्टॉप लॉस लगाता हूँ सिस्टम पे 900 क्वांटिटी। चलो सिस्टम पे स्टॉप लॉस लग चुका है। अभी आप टोटल प्रॉफिट देखोगे तो इसमें 43,000 का प्रॉफिट आपको दिख रहा होगा, 42 43, और टारगेट भी लगा देते हैं, टारगेट रहेगा 336 पे, 50 पॉइंट का टारगेट है 336। चलो अभी अपना यहाँ पे टारगेट स्टॉप लॉस सब लगा हुआ है। अगर एक और स्पाइक ऊपर आता है इसमें बाइंग में तो इजीली अपना टारगेट हिट हो जाएगा। ओके चौदह पंद्रह हज़ार काफ़ी अच्छा कैंडल क्लोज हुआ है। अभी मैं अपना स्टॉप लॉस को कॉस्ट पे ला देता हूँ, अब इसमें नुकसान नहीं होगा, ठीक है, एकदम छोटा सा माइनर सा नुकसान होगा, क्योंकि अब अभी रिस्क रिवॉर्ड आप देखो <laughs> वन इस टू ट्वेल्व का है, ठीक है, सत्रह अठारह हज़ार का इसमें प्रॉफिट चल रहा है। गुड, एकदम हैकर और वॉट जैसा फॉल आना चाहिए। एक बस बाइंग का स्कैल, ओके गुड, बीस हज़ार। अभी टोटल प्रॉफिट अपना फिफ्टी थ्री फिफ्टी फोर, मतलब fifty thousand cross fifty five thousand, good, अच्छा है। थोड़ा सा बस एक फॉल आना चाहिए, इस लो को ब्रेक कर दे बस, थोड़ा सा ये नीचे लोअर लेवल से यहाँ पे सपोर्ट बना रहा है। टारगेट काफ़ी बड़ा है, दैट्स वाई ये ट्रेलिंग असल जा सकता है, नो डाउट। पेशेंस होना चाहिए आपके अंदर। इसमें काफ़ी बीस पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट था, कोई नहीं, पेशेंस is the key guys, पूरा गेम है पेशेंस का। अगर आप बड़े प्रॉफिट के लिए नहीं वेट करोगे तो आपका अकाउंट ग्रो नहीं करेगा, सिंपल सा मेरा तो यही लॉजिक होता है। अगर एक रेड कैंडल बनेगा तो मैं यहाँ पे स्टॉप लॉस को ला दूंगा ट्रेल करके, सो एटलीस्ट इसमें थोड़ा बहुत प्रॉफिट ही हो, ठीक है, अगर रिवर्स भी हो तो, क्योंकि नीचे से यहाँ से इस ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट बना रहा है तो क्या पता बाइंग में भी जा सकता है, लेकिन यहाँ से एक बाइंग आना चाहिए, दैट्स वाई मैंने यहाँ पे पुट को शॉर्ट किया है। एक तो बाइंग आना चाहिए यहाँ पे इस जगह पे, पुट का प्रीमियम बढ़ रहा है ऊपर, कॉल का गिर रहा है। ओके आई थिंक ये अपना कॉस्ट टू कॉस्ट चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, अगर चला जाता है मैं दूसरा ट्रेड करूँगा। स्टॉप लॉस इसमें बहुत ही चार पॉइंट का है, मतलब एकदम माइनर सा स्टॉप लॉस लगा हुआ है। इतना अच्छा बुलिश कैंडल के बाद अगर सेलिंग में जाता है तो फिर ये पूरा ही ट्रैप रहेगा और इसमें कुछ कर नहीं सकते, स्टॉप लॉस पे एग्जिट करना पड़ेगा, सिंपल सी बात है। इस ट्रेड में अगर आप देखोगे तो मैंने यहाँ पे शॉर्ट किया ऊपर की तरफ और यहाँ पे टारगेट 23 पॉइंट का फॉल मिल रहा था। एक भी रेड कैंडल आया तो मेरा ट्रेलिंग एसएल काफ़ी छोट, मतलब कॉस्ट से नीचे आ जाएगा, तो फिर इसमें हमारा लॉस नहीं होगा। लेकिन अगर ये पूरा ही ऊपर रिवर्स हो जाता है तो मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पे चार पॉइंट का लगा हुआ है, वो चला जाएगा। कोई नहीं, मैं हमेशा होल्ड करता हूँ अपने ट्रेड को, जैसा भी होता है लॉस प्रॉफिट एक्सेप्ट करता हूँ, अपने लॉसेस को एक्सेप्ट करने के लिए जानता हूँ मैं। बहुत सारे लोगों का एक भी गलती से एसएल चला जाता है वो पैनिक में आ जाते हैं, पता नहीं उनको क्या हो जाता है, ऐसा क्या ट्रेडिंग कर रहे हैं, कहाँ से सीखे हैं, समझ में नहीं आता, ठीक है। लॉसेस के बाद एकदम ऐसा ए, बौखला जाना होता है ना कि एकदम बौखला जाते हैं कि यार लॉस हो गया भाई, तो आप ट्रेड करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि लॉस हो सकता है। ये कैंडल यहाँ पे पाउस बना रहा है, पाउस कैंडल बना रहा है, अगर ये इस तरह से रहा तो अपना ओके आई थिंक इसमें हमारा ट्रेलिंग एसएल चला जाएगा, चांसेस आर वेरी हाई। अभी तो ग्रीन में फिलहाल, अगर इस बार फॉल स्टार्ट हुआ तो फिर इस बार टारगेट आ जाएगा अपना जो भी 50 पॉइंट का है। फिलहाल तो ग्रीन में है। ओके, फिर से फॉल स्टार्ट हुआ है, सात आठ हज़ार का फिर से प्रॉफिट चल रहा है। होपफुली इस बार ब्रेकआउट करे एक बार। तो इसके इस जोन के ऊपर स्टॉप लॉस अवेलेबल है, देख सकते हो, यहाँ पे भी स्टॉप लॉस है, यहाँ पे भी स्टॉप लॉस है, यहाँ पे भी स्टॉप लॉस है। एक बार स्पाइक करेगा स्टॉप लॉस खाने के लिए भी, तब भी अपना टारगेट आ जाएगा। सेम आप अगर आप ऑप्शन बायर हो तो आप यहाँ पे सेम चार्ट देख सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे शॉर्ट किया है, आप यहाँ पे बाय किया हो, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता। ओके गुड, अच्छा फॉल आ रहा है। आई होप इस बार फिर से तेरह चौदह हज़ार का प्रॉफिट तो दिख रहा है। इस बार अगर ब्रेक किया तो टारगेट तक पहुँचना चाहिए। फिर से सेम ट्रेंड लाइन पे आया हुआ है, यहीं पे लास्ट टाइम यहाँ से रिवर्सल आया था, इस बार देखते हैं फिर से यहाँ पे सपोर्ट बना रहा है यार। ओके ब्रेक कर दो, 1 2 3 गो। ओके ग्रेट। ओके फिर से बीस हज़ार के आसपास, 28, 34, 43। ओके अरे यार थोड़ा सा रह गया यार, पार्शियली एग्जीक्यूट हुआ यहाँ पे ट्रेड, ठीक है। आप देख सकते हो साढ़े सात सौ क्वान्टिटी बचा है बस, ए, एकदम जरा सा से रह गया टारगेट यार। ओके स्पाइक तो आया है, अगर आप ऑप्शन बाय भी करते तब भी आपका अच्छा खासा प्रॉफिट होता। ओके टारगेट पे निकलना है, देखते हैं स्टॉप लॉस को ट्रेल कर देता हूँ कैंडल हाई पे, अगर ऊपर रिवर्स हुआ तो एटलीस्ट। ओके आई थिंक अभी 38,000 का प्रॉफिट चल रहा है, अगर नीचे नहीं आएगा तो यहाँ पे एटलीस्ट यहाँ तक का प्रॉफिट अपना लॉक हो जाएगा। ओके अपना ट्रेलिंग एसएल यहाँ पे चला गया, नो इशू, कोई दिक्कत नहीं है। इसको एग्जिट कर देते हैं और इसको भी एग्जिट कर देते हैं। चलो अच्छा खासा ट्रेड था ये, इतना कितना 47 पॉइंट का फॉल था, 3 पॉइंट से रह गया, और अभी अपना टोटल जो प्रॉफिट है वो 69,000 का है। ओके <laughs> दो स्कैल्पिंग किया, तीन स्कैल्पिंग किया, फर्स्ट स्कैल्पिंग में 12,000 का नुकसान था, ग्यारह बारह हज़ार का, और उसके बाद दो ट्रेड में पैंतालीस पैंतालीस हज़ार का अच्छा मतलब अच्छा खासा प्रॉफिट किया, ठीक है, पचास पचास, इसमें 50 पॉइंट तो कैप्चर नहीं हो पाया था सेकंड ट्रेड में, लेकिन काफ़ी अच्छा 47 पॉइंट ही टारगेट दिया था। चलो अच्छा ट्रेड था, काफ़ी मजा आया होगा आपको देखने में, आई होप, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हो। ओके और मिलते हैं नेक्स्ट लाइव ट्रेड वीडियो में। अगर कुछ भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो मेरे से, मैं उसको आंसर करूंगा। ओके लव यू एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट लाइव ट्रेड वीडियो में।